Bodhgaya की तरफ, जहां पर सुबह 5 बजे आज 6 Serial Blasts हुए। महाबोधि मंदिर के परिसर में हुए 3 और 3 परिसर के बाहर। और इस पर ज्यादा अपडेट के लिए हमारे साथ हमारे संवाददाता शमशेर सिंह इस वक्त फोन लाइन पर हैं। हम लगातार आपको बता रहे हैं कि क्या हुआ है इन ब्लास्ट में, लेकिन फिलहाल शमशेर, क्या अपडेट है, क्या रिपोर्ट है आपके पास?
देखिए राजगुरु, अभी तक जो खबर आ रही है 6 धमाके हुए हैं और पहला धमाका करीब 5:20 से 25 मिनट के बीच हुआ था। इसके बाद 2-2 मिनट 3-3 मिनट के गैप पर बाकी धमाका हुआ और एक धमाका कर्मापा मंदिर है वहां पर, वहां हुआ। उसके बाद दूसरा धमाका शक्तिपीठ के पास हुआ और लगातार चार धमाके वो जो परिसर है, कैंपस है, वहां पे हुआ है, बाकी 2 बाहर हुए हैं। तो इस तरह से, लेकिन राहत की बात यह है कि घायल अभी पहले कहा जा रहा था 2 है, लेकिन अब कहा जा रहा है कि 4 घायल हुए हैं इसमें। और चूंकि अभी तक जो शुरुआती रिपोर्ट आई है उसमें यह है कि लो इंटेंसिटी ब्लास्ट था, तो ये एक राहत की बात है, इसलिए उम्मीद की जा सकती है कि घायल की संख्या ज्यादा नहीं होगी। और गृह मंत्रालय ने फिलहाल अभी डीजीपी से, वहां से के डीजीपी से बात किया है, चीफ सेक्रेटरी से बात किया और पूरी जानकारी मांगी है कि क्या डिटेल है, किस तरह की चीजें हैं, क्या सीक्वेंस है, तमाम चीजें क्या हैं। और यहाँ एक बात राजगुरु और बताऊं कि कुछ दिनों पहले ही जब 2 आतंकवादी पकड़े गए थे, उससे पूछताछ में इस बात का खुलासा भी हुआ था कि गया मंदिर, Bodhgaya मंदिर आतंकवादियों के निशाने पर हो सकता है और इस बिना पर आईबी ने अलर्ट भी राज्य सरकार को दिया था। तो अब शुरुआती पूरे मंदिर परिसर को अभी खाली करा दिया गया, पूरा कॉर्डन ऑफ कर दिया गया है और पुलिस की टीम वहां पहुंची। तो बाकी डिटेल उसके बाद आएंगे। तो अब तक अपडेट यही है कि 6 धमाके हुए हैं, 4 घायल हुए हैं और 4 धमाके अंदर में हुए और 2 धमाके बाहर हुए हैं। राजगुरु,
जी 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 शमशेर, एक बात आपसे पूछना चाहूंगा। सुबह हमारे साथ सुजीत झा भी थे, उनके पास भी हम चलेंगे, लेकिन जब आईबी ने अलर्ट जारी किया हुआ था कि ये इतना बड़ा मंदिर है और महाबोधि मंदिर जो है निशाने पर है आतंकवादियों के, इंडियन मुजाहिदीन के कुछ आतंकवादी गिरफ्तार भी हुए थे, इस मंदिर पर वो अटैक करने का प्लान बना रहे थे, लेकिन इस अलर्ट के बावजूद परिसर के अंदर 3 ब्लास्ट हो जाते हैं। मतलब यह है कि यहाँ पर कोई सुरक्षा की व्यवस्था नहीं की गई, यहाँ पे उस तरीके के बॉम्ब डिटेक्टर्स या उस तरीके की शायद चीजें नहीं लगाई गई जिससे कि ऐसी घटना को रोकी जा सके, आतंकवादी हमले को रोकी जा सके।
जाहिर सी बात है राजगुरु, देखिए इस जब इंडियन मुजाहिदीन के आतंकवादी पकड़े गए थे और जो इस मंदिर की, अगर महाबोधि मंदिर की बात की जाए तो ये हमेशा से आतंकवादियों के निशाने पर रहा है। अक्सर यहाँ इस पर हमले के इनपुट्स मिलते रहे हैं, इस तरह की जानकारियां लगातार मिलती रही हैं। आपको याद होगा कई दफा केंद्र सरकार की ओर से या राज्य सरकार की ओर से भी इस तरह की बातें आई हैं, इस तरह की बातें कही गई है कि ये मंदिर निशाने पर है। इंडियन मुजाहिदीन के आतंकवादी जो पकड़े गए थे उनसे भी जो इंट्रोगेशन हुआ था तो उसमें पूरी प्लानिंग आई थी किस तरह वो योजना बना रहे, तमाम चीजें की गई थी। केंद्र की तरफ से अलर्ट दिया गया था, तमाम चीजें हुई थी। तो जाहिर सी बात है कहीं ना कहीं सुरक्षा एजेंसी की आप चूक कह सकते हैं, सुरक्षा में चूक कह सकते हैं, क्योंकि इस तरह से अगर 6 अगर प्लांट किए गए हैं, बॉम्ब अलग अलग जगहों पर प्लांट किए गए, वो भी मंदिर परिसर के अंदर। जैसे मैं कहा, एक ब्लास्ट कर्मापा मंदिर के पास हुआ है, दूसरा शक्तिपीठ के पास हुआ है। यहाँ मैं बताऊं कि जो वाकिफ हैं उस इलाके से, जो कैंपस से वाकिफ हैं, ये पूरा अंदर का इलाका है। हालांकि सुखद अच्छी बात यह है कि गर्भगृह या बाकी को नुकसान नहीं हुआ है, लेकिन ये एकदम एकदम अंदर का इलाका है। कर्मापा मंदिर अंदर में है, शक्तिपीठ है, तो 4 तो परिसर में पाए गए, 2 बाहर हुए और 2-2 मिनट के गैप में हुए। तो 6 बॉम्ब प्लांट करना, बेशक लो इंटेंसिटी ही हो, ये अपने आप में एक बहुत बड़ी सुरक्षा की चूक है। और जाहिर सी बात है, आईबी के अलर्ट के बाद वहां सुरक्षा बढ़ाई गई थी, लेकिन ये कहें कि वो कंटिन्यू नहीं रहा, वो काफी दिनों तक जो कहें कि एक जो सुरक्षा मेंटेन किया जाता है वो नहीं रहा होगा, और यही वजह है उसी चूक का फायदा मिला है। राजीव।
बिल्कुल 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 शमशेर, आप हमारे साथ बने रहिएगा, क्योंकि जो बात आपने आखिरी में कही यही एक बहुत बड़ा सवाल है जो सुजीत से मैं पूछना चाहूंगा। सुजीत, लगातार उस चीज को बरकरार ना रखना सुरक्षा व्यवस्था को, इसके बावजूद कि आपके पास ये खबर है, अलर्ट है कि आतंकवादियों के निशाने पर ये मंदिर है, कितनी बड़ी चूक है ये प्रशासन की यहाँ पर?
आश्चर्यजनक है ये, और जिस तरीके से ये घटना हुई है तो पिछले कई महीनों से ये खबरें आ रही थी, इनपुट भी मिला था आईबी से जिससे हमला हो सकता है महाबोधि मंदिर पे। बावजूद इसके अगर ये हमला हुआ है तो निश्चित रूप से ये चूक है, सुरक्षा की चूक है। लेकिन ये जो हमारी बात हुई है उसमें महाबोधि मंदिर का जो पूरा परिसर है वो उसकी सुरक्षा खुद महाबोधि श्राइन बोर्ड करता है और उसमें उन्हीं के सुरक्षाकर्मी होते हैं। बाहर से दूसरा जो लेयर सुरक्षा का जो दूसरा घेरा है वो राज्य सरकार की तरफ से किया गया है। और अलर्ट के बाद से जो बताया गया कि CIAP का एक बटालियन वहां पर तैनात किया गया था और समय समय पर ड्रिल भी, मॉक ड्रिल भी किया गया। कई बार जो आतंकवादी के हमले की अगर इस तरह की कोई इनपुट आती थी तो लगातार इस तरह के ड्रिल किए जाते थे, मॉक ड्रिल, और सुरक्षा में कोई चूक ना हो इसके लिए पूरा इंतजाम करने का दावा किया जाता था। लेकिन बावजूद इसके अगर 6-6 बम 4 बम परिसर के अंदर चले जाते हैं तो निश्चित रूप से वहाँ मेटल डिटेक्टर वगैरह सारा कुछ लगा हुआ है।
जी
लेकिन जैसा कि मैंने बताया कि सुरक्षा का जो परिसर की सुरक्षा की जिम्मेदारी जो है वो वहाँ के जो मंदिर श्राइन बोर्ड के जो बोर्ड है उसके तहत आता है।
बिल्कुल।
और पुलिस का ये भी कहना है कि अगर हम लोग भी अंदर जाते हैं तो उनकी भी पूरी वहां पर जांच की जाती है। तो जाहिर तौर पर कि या तो समन्वय की कमी है, दोनों के बीच में तालमेल की कमी है, इसकी वजह से भी ये घटना हो सकती है।